वाश्कार किसान वरी और बहनों, हमारी यूटूब चैनल गडिशनदे रिफॉम में आप लोग आज पिर से स्वागत हैं, मैं सुनंदा चोगरी आपका वेलकम कट्रीम मेरी यूटूब चैनल के आज पिर एक छोटी सी वीडियो के साथ आप लोग के बीच में पसकत हुआ है आज की जो वीडियो है, वो कुछ इस प्रकास है, कि जिसे हम आप लोग की कमेंटों के जरीए ही जो है वीडियो बनाते हैं, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से गुजारिस करना चाहती हूँ, कि मेरी वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक जरूर से करिए, और मेरा चैनल यदि अभी तक आप लोग ने सब्सक्राइब ने किया, तो सब्सक्राइब भी करिए, सब्लोट करिए हमारे चैनल को, ताकि हमारा चैनल भी एक बड़ा चैनल बने, और जो भी किसान भाई, छोटी मोटी डेरी फार्म से रिलेटिर इंफोर्मेशन च चाहिए, और हमने भी सुचा कि थोड़ी गोत इसकी बारे में भी किसानों को नॉलिज देनी चाहिए, कि हमें फार्म पे कैसे पर्शू रखने चाहिए, और अच्छी व्रीड हमें कब खरीदनी चाहिए, और कब हमें रखनी चाहिए फार्म कर तो जैसे कि सबसे पहले, आपको दूद बेशने के लिए market देखना बहुत जरूरी है क्योंकि पहले की समय में जो है दूद आसानी से विख जाता था और जो है दूद का rate कम भी होता था तो भी कोई परेशानी नहीं थी क्योंकि feed वगेरा का rate जो है वो कम होता था इससे जो है कोई farmer को नुकसान नहीं होता था क्योंकि आज से हम 7-8 साल पहले जाएंगे यदि तो गाय का जो दूद है उसका rate जो है 20 रूपे लिटर भी था और आज यदि हम आची बात करते हैं तो 30-35 रूपे लिटर भी यदि गाय का दूद बिक रहा है तो उसमें भी किसान को कोई फायदा नहीं हो रहा है उसका reason यहीं है क्योंकि feed वगेरा जो है वो बहुत महंगी हो चुकी है तो इस वज़े से आपको सबसे पहले गाय के दूद की marketing समझनी होगी कि आपके एरिये में यदि गाय के दूद की marketing अच्छी है तो फिर आप गाय पालन करिए और हो सके तो डोर टो डोर अच्छी गाय की दूद की अच्छी quality रखकर आप डोर टोर selling करेंगे तो आपको ज़्यादा मुनाफ़ा होगा या फिर गाय के दूद से product बनाकर यदि आप बेच सकें आपके area में तो आपको अच्छा मुनाफ़ा होगा तो आपको सबसे पहले यह समझना होगा उसके बाद आप नए farmer हैं तो उसके बाद next step आपकी होगी कि आपको पशु कैसे लाने हैं आपके farm के लिए तो first time में आपको जो पशु रखने हैं वो बिलकुल cross breed में लाने हैं बिलकुल fever में आपको first बार में नहीं जाना है उसका reason यह होता है कि fever breed जो होती है उनमें बहुत कठाई आती हैं उनमें बिमारिया बहुत आती हैं उसके बाद आसानी से सूट नहीं होती है उसे सूट करने के लिए उसको हमें पहले समझना पड़ता है तो एक पुराना farmer होता है जो जब वो उसको dairy farm करते हुए समय हो जाता है उसके बाद यदि वो hybrid लाता है तो वो उसका रख रखाओ करने के लिए समझदार हो जाता है तो कि उसे पता है कि एक पशु को कैसे रखना है, क्या खिलाना है, कैसे बिमारी आती, पर एक जो नया farmer होता है वो बिल्कुल नया ही होता है वो पहली बार first time जब पशु रखेगा और first time में ही hybrid quality की यदि पशु ले आएगा तो वो बिमारियों से ही पशु की इतना परेशान हो जाएगा कि उसको dairy farm बंद करना पर जाएगा क्योंकि hybrid cow जो होती है उसमें एक तो बिमारिया आती है उसके बाद उनका जो खाना पिना है एक balance diet देना वो बहुत जरूरी होता है यदि आप hybrid cow को एक balance diet नहीं देंगे तो यदि आप 30-35 लिटर की गाहल आते हैं और उसे balance diet नहीं मिलेगी तो वो आपको 30-35 लिटर दूद नहीं दे पाएगी पर दे का आपको 20 लिटर दूद भी नहीं दे पाएगी उसका reason यही है कि उसको आप एक balance diet नहीं दे पाएगी तो यह सब समझे आपको जो experience की आउशकता है और experience आपको पहले crossbreed से मिलेगा crossbreed लेकर आईए crossbreed में अब first time जब आप पशु खरीद रहें तो crossbreed में आपको 20 लिटर पर दे की या 20 से 25 लिटर पर दे इतनी बड़ी गाये आपको लानी है क्योंकि पहले हम यदि 15-16 या 5-7 या 15-16 लिटर की जो पर दे की गाये होती थी यदि हम ऐसी गाये खरीद के भी हमारा dairy farm अच्छे से चला सकते थे पर आज महिंगाई के चक्कर में हमको जो है production जादा करना निकालना होगा हमारे farm से जब हमें अच्छा मुनाफ़ा होगा तो इस वज़े से कम से कम आपको जो है 20 लिटर पर दे की गाये अपने farm पर लानी ही पड़ेगी ताकि आप उसकी अच्छी खिलाई करके 20 से 25 के बीच में आराम से दूद निकाल सकते हैं उसके बाद crossbreed गाये में यह होता है कि बिमारिया कम आती है crossbreed गाये में और बिमारिया कम आती है तो आपका जो है पीने में दिक्कत ना करें, stress में ना रहें क्योंकि जब हम बाहर से पशु खरीत कर लाते हैं तो बाहर का पशु आने के बाद stress में आ जाता है खाने पीने में बहुत परेचान करता है महिने महिने लगा देता है खाने में लगने में और कभी कभी पशु की मौद भी हो जाती है चक्तर में तो इस वज़े से यदि आप फर्स टाइम में स्टार्ट कर रहे हैं तो आप आसपास की लोकल ब्रीड पसंद करिए ब्रीड मतलब आसपास ऐसा नहीं है कि आसपास आपको अच्छी गाएं नहीं मिलेगी यदि आप घूं घूं कर ढूनेंगे तो आपको आसपास भी एक अच्छी जो है पशु मिल सकता है तो आप आसपास के लोकल एरिये में जो है पशु पर्चेस करिए और वहां का पशु लाकर उसको रखिए उसके साथ आप जब अपना टैम स्पेंड़ करेंगे उसको समझेंगे उसकी खिलए-पिलए करेंगे उसका दूद निकालेंगे तो आपको एक गाए रखने का पुरा तजूर्भा हो जाएगा, नौलेज हो जाएगा उसके बाद जब आप उसमें एक perfect हो जाए आप उसमें आपको ऐसा लगे कि हाँ अब मैं अच्छी breed रख सकता हूँ या रख सकती हूँ तब आप जो है hybrid पर जाईए उसके बाद आप hybrid खरीद दिये hybrid भी जब आप खरीदने जाए तो hybrid जो है आपको ज़्यादा नहीं खरीदनी केवल एक से दो गाय खरीदनी है और वो भी आपको ज़्यादा महंगी नहीं खरीदनी है तो कि यदि हम एक गाय महंगी गाय खरीदते तो उसका पैसा हमें निकालने में समय लग जाता है, तो इस वज़े से जितना हो सके हम कम रेंज का पशु खरीदते हैं, तो उसका पैसा फेरने में ज्यादा समय नहीं लगता है, तो इस वज़े से आपको जो है कम रेंज की गाये खरीदनी है, बस ब्रीड में अच्छी होना जैसे कि एक किसान भाही का कमेंट था कि regular calcium देने से नुकसान होता है तो regular हम भी ऐसा नहीं कहते है कि बिल्कुल आप regular calcium दीजिये क्योंकि वो बजट से भी बाहर हो जाता है regular calcium नहीं देना है आप minimum महिने में कम से कम 15-20 दिन तो आप calcium खिलाइए ही खिलाइए क्योंकि गाए एक एसा पशु है जो हमें ज़्यादा मातरा में दूद देता है और जब यह हमें ज़्यादा मातरा में दूद देती है तो इनके शरीश से दूद के जरिये calcium निकल जाता है और यदि हम इनको अलग से calcium नहीं खिलाएंगे तो उस गाय को calcium दाउन हो जाएगा और वो calcium दाउन हो तो आप जब गाये पालन करेंगे तो आपको जो है अपने फार्म पर जहें आप क्रॉस ब्राबिर्ड रख रहे हो या हईबिर्ड रख रहे हो आपको कैल्सें और मिनरन देना बहुत जरूरी है और cross breed गाय जब हम लाते हैं तो उसमें हमें ये फायदा होता है कि इनके जो दूद का fat percent होता है वो काफी अच्छा होता है तो जब हम first time जब हमारा farm start करते हैं तो दूद selling करने में परिशानिया नहीं आती है और जैसे हम high milking काउ में जाते हैं तो ज़्यादा दूद देने की वज़े से इनके जो दूद की quality है वो थोड़ी सी हलकी हो जाती है पर बाद में दीर-दीर सुधर जाती है जब हम फीड वगेरा हमारे एरिये का फीड हम जब उनको अच्छा फीड खिलाते हैं तो हमारे पशु की जो है दूद की पेट सुधर जाती है तो इस वज़े से जब first time हम यदि farm start कर रहे हैं तो हमें cross breed लेना चाहिए full breed हमें थोड़े दिनों बाद purchase करने चाहिए तो किसान भाईयो मुझे उम्मीद है मेरी ये वीडियो और मेरी ये knowledge आपको अच्छी लगी होगी डेरी farm करते हुए हमें भी बहुत दिनों सा experience हो गया इसलिए आप लोग साथ share किया जाता है यदि किसी विशेप पर आप लोगों को वीडियो बन्वानी हो या जानतारी चाहिए तो comment पर ज़रूर से बताना मिलेंगे जल्दी से next वीडियो में एक नई वीडियो के साथ thank you for the watch